हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आप कैसे हैं? मैं आशा करता हूं कि आप ठीक होंगे और अपने स्टडी में लगे होंगे। मैं लेकर आया हूं उत्तर प्रदेश न्यायिक सेवा सिविल जज जूनियर डिवीजन प्रारंभिक परीक्षा का पाठ्यक्रम। सुनने में आ रहा है कि जल्द ही उत्तर प्रदेश न्यायिक सेवा सिविल जज जूनियर डिवीजन की वैकेंसी आने वाली है। इसी को ध्यान में रखकर मैं यह Syllabus अपलोड करने जा रहा हूं, जिससे कि यह आपके लिए कारगर सिद्ध हो। देखिए, सबसे पहले हम बताएंगे कि प्रारंभिक परीक्षा का पाठ्यक्रम क्या है। सिविल जज उत्तर प्रदेश का जो प्रारंभिक परीक्षा का पाठ्यक्रम क्या है। प्रारंभिक परीक्षा में दो प्रश्न पत्र पूछे जाते हैं, जिसमें से प्रथम प्रश्न पत्र सामान्य अध्ययन का होता है और द्वितीय प्रश्न पत्र विधि से संबंधित लॉ से रिलेटेड होता है। प्रथम प्रश्न पत्र जो है दो घंटे के होते हैं, जिसके लिए निर्धारित अंक 150 है। द्वितीय प्रश्न पत्र जो लॉ से रिलेटेड है उसके लिए निर्धारित समय भी दो घंटे हैं, लेकिन उसका निर्धारित अंक 300 है। तो हम डिटेल में इसको बताएंगे, जिससे कि कौन-कौन से प्रारंभिक परीक्षा के दोनों प्रश्न पत्र के कौन-कौन से टॉपिक हैं, किस किस से जो है क्वेश्चन आते हैं, आप ध्यान से देखिए। तो जैसा कि हम बताएं, उत्तर प्रदेश न्यायिक सेवा सिविल जज जूनियर डिवीजन प्रारंभिक परीक्षा पाठ्यक्रम जो है प्रथम प्रश्न पत्र जो होता है उसमें दो घंटे के लिए निर्धारित समय एक, निर्धारित अंक 150 है, जो इस प्रकार है। आप Syllabus देखिए। ये प्रारंभिक परीक्षा जो है का प्रथम प्रश्न सामान्य अध्ययन से होता है। सामान्य अध्ययन में क्या-क्या पूछा जाता है? भारत का इतिहास और भारतीय संस्कृति, भारत का भूगोल, भारतीय राजनीति, वर्तमान राष्ट्रीय मामले और सामाजिक सुसंगति के विषय भारत और विश्व के संदर्भ में। अगला है भारतीय अर्थव्यवस्था, फिर है अंतर्राष्ट्रीय मामलों और संस्थाएं, सातवां है विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, अगला है संचार एवं अंतरिक्ष क्षेत्र में विकास। ये जो है प्रारंभिक परीक्षा के Syllabus हैं, जो है आपको ध्यान में इसके लिए विस्तृत अध्ययन, कोई विशेषज्ञता हासिल करने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ परीक्षा पास करना है। परीक्षा पास करने के मामले में ही आपको ये तैयारी करना है, जिससे कि आप इन सामान्य प्रश्नों के उत्तर आसानी से दे सकें। यह आयोग खुद कहता है कि इन प्रश्न पत्रों में प्रश्नों की प्रकृति और स्तर ऐसा होगा कि एक सुशिक्षित व्यक्ति बिना किसी विशिष्ट अध्ययन के उनके उत्तर दे सकने में सक्षम होगा।
इसलिए आपसे यही कहा जा सकता है कि आपको विस्तृत तो दोस्तों, आपको इन विषयों में विशेषज्ञता हासिल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप जो है एक सामान्य व्यक्ति जैसा पढ़ा लिखा होता है, जिस तरह से अध्ययन वो करता है और किसी प्रश्नों को आसानी से समझ कर उसका उत्तर दे सकता है, ठीक उसी प्रकार आयोग आपसे भी ऐसे ही अपेक्षा करता है कि आप आसानी से उन प्रश्नों को जवाब दे सकते हैं, थोड़ा बहुत पढ़कर ही। तो अब हम देखेंगे दूसरा प्रश्न पत्र, प्रारंभिक परीक्षा। उत्तर प्रदेश न्यायिक सेवा सिविल जज जूनियर डिवीजन प्रारंभिक परीक्षा का जो द्वितीय प्रश्न पत्र है, लॉ से रिलेटेड, विधि से संबंधित, वो भी दो घंटे का जो होता है और उसके लिए निर्धारित अंक तीन सौ होता है। तो इसमें हम देखेंगे सीरियल नंबर से इसमें कौन कौन से Syllabus जो है पूछे जाते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जब आप लॉ ग्रेजुएट कर रहे होते हैं, जब आप एल एल बी किए, तो ये सभी टॉपिक आपके एल एल बी से ही संबंधित हैं, कोई अलग नहीं है। अगर आप उस समय थोड़ा पढ़ाई किए होंगे तो आसानी से समझने में आपको आसानी होगी और थोड़ी सी पढ़ाई में आप जो है समझ जाएंगे। तो आप देखिए ये द्वितीय प्रश्न पत्र विधि से संबंधित है, क्या क्या पूछा जा रहा है। तो इसमें सबसे पहला है विधि शास्त्र, दूसरा है अंतर्राष्ट्रीय संगठन, तीसरा है वर्तमान अंतर्राष्ट्रीय प्रकरण, चौथा है भारतीय संविधान, पांचवा है संपत्ति अंतरण अधिनियम, छठवां है भारतीय साक्ष्य अधिनियम, सातवां है भारतीय दंड संहिता, आठवां है सिविल प्रक्रिया संहिता, नौवां है आपराधिक प्रक्रिया संहिता, दसवां है संविदा विधि। यानी आप ये सभी सभी टॉपिक को अपने लॉ ग्रेजुएशन के समय पढ़ रखा है। आपको बस थोड़ी सी मेहनत करनी है, बस एक बार रिवीजन करेंगे और आसानी से आप इस प्रश्न पत्र को और इस एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हैं। और जो है हम आपको एक प्रिस्क्राइब करना चाहेंगे, एक सुझाव देना चाहेंगे। ये घटना चक्र का जो साल पेपर आता है, जो लगभग चार पांच स्टेट के उसमें होते हैं, जैसे कि उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तराखंड, तमाम चार पांच स्टेट के होते हैं। घटना चक्र का आता है, उसमें सब साल पेपर होते हैं। आप उसको जो है एक बार ज़रूर पढ़ लें। और उसके बाद भारतीय संविधान के लिए जो है आप डी डी बसु का ले सकते हैं, एम लक्ष्मीकांत का बुक ले कर जो है आसानी से पढ़ सकते हैं। जो है इस परीक्षा को पूरी तरह से वो कवर करता है और आप आसानी से इस एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हैं। जल्द ही हम जो है उत्तर प्रदेश न्यायिक सेवा सिविल जज जूनियर डिवीज़न का मुख्य परीक्षा का पाठ्यक्रम भी लेकर आया आऊँगा। और उसके बाद जो है एक एक टॉपिक वाइज जो है कुछ जो है स्टडी मटेरियल भी प्रोवाइड करने का प्रयास करूँगा।
तब तक जो है आप हमारे इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप सब्सक्राइब करेंगे तो अधिक से अधिक हम वीडियो बनाने का प्रयास करेंगे और आप यह वीडियो अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करिए, जिससे कि एक ये जो एक शानदार पहल मानी जाएगी और एक सामाजिक कार्य भी माना जाएगा। अधिक से अधिक लोगों तक ये पहुंचाया जाना बहुत ज़रूरी है। एक सामान्य व्यक्ति भी एक कानून से संबंधित बातों को समझे और जो है प्रतियोगी परीक्षा के लिए जो तैयारियाँ कर रहे हैं उनके पास भी पहुँचे, जिससे कि उनको लाभ मिल सके। तो मैं आगे भी इस, इसी प्रकार के वीडियो बनाता रहूँगा और इसके बाद मैं जस्ट जो है सिविल जज जूनियर डिवीज़न का जो है मेंस पेपर भी लेकर आऊँगा। उसके बाद धीरे धीरे सभी प्रश्न पत्र के जो अलग अलग टॉपिक हैं, टॉपिक वाइज जो स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करने का प्रयास करूँगा। तब तक आप हमारे इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।